इस वीडियो में मैं जो हरकत करने वाला हूं आपको उसमें Mistake ढूंढनी है। देखिए टू जो है उसको मैं वन प्लस वन लिख रहा हूं, आप सहमत भी होंगे कि टू को वन प्लस वन लिखा जा सकता है। अब ये वाला जो वन है, इस वन को अगर मैं रूट वन लिख दूं तो आप बोलेंगे कोई दिक्कत नहीं है जी, रूट वन भी लिख सकते हैं अपन। अब ये जो रूट वन है, अगर मैं इस रूट वन में इस वन को मैं वन इंटू वन लिख दूं, आप बोलेंगे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, वन इंटू वन भी वन ही होता है। अब मैं क्या कह रहा हूं, अब मैं कह रहा हूं कि यार ये जो वन इंटू वन है इसको अगर मैं minus one into minus one लिख दूं तो कोई दिक्कत? आप बोलेंगे जी कोई दिक्कत नहीं। अब मैं कुछ और स्टेप्स लिख रहा हूं। अब मैं क्या कर रहा हूं, ये जो root minus one into minus one को मैं लिख रहा हूं root minus one into root minus one, और हमें पता है root minus one equal to iota होता है, तो यहां पे हो गया one plus iota into iota, ये हो गया वन प्लस आयोटा का स्क्वायर, और हम सबको पता है आयोटा का जो स्क्वायर है वो माइनस वन होता है, तो आयोटा का स्क्वायर मेरा माइनस वन है, तो वन माइनस वन मेरा जीरो आ गया। मैंने यहां पे ये प्रूव कर दिया है कि मेरा जो टू है वो जीरो के बराबर होता है। कयामत आ जाएगी अगर टू जीरो के बराबर हो गया। ये पहाड़, ये झरने, ये हवाएं, ये सूरज सब चिल्ला उठेंगे कि क्या कर दिया, टू जीरो के बराबर, गजब कर दिया, मैंने प्रूव कर दिया टू जीरो के बराबर है। ऑब्वियस सी बात है टू जीरो के बराबर तो हो नहीं सकता। इसका मतलब ये हुआ कि मैंने इस पूरी प्रोसेस में कहीं ना कहीं लफड़ा किया है, लोचा किया है, गड़बड़ की है। आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि मैंने किस स्टेप में कहां पे लफड़ेबाजी की है। कमेंट करके बताएं कि लफड़े वाला स्टेप कौन सा है, यहां पे लफड़ा है कि यहां इस स्टेप में लफड़ा है, इस स्टेप में लफड़ा है, यहां गड़बड़ की, यहां गड़बड़ की, यहां गड़बड़ की, यहां गड़बड़ की, कहां गड़बड़ की, किसी एक स्टेप में गड़बड़ की कि ज्यादा स्टेप्स में गड़बड़ की है, कमेंट करके बताएं। जो स्टूडेंट IIT JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए इस सवाल में जो गलती पकड़ना है बेहद इंपॉर्टेंट है। कॉम्प्लेक्स नंबर्स का एक बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट, आयोटा का एक बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट, रूट्स का एक बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट, इस पूरी प्रोसेस की जो गलती है वहां पे छुपा हुआ है। तो आपको बहुत मजा आएगा अगर आप इस गलती को यहाँ पे ढूंढ लेते हैं और उस कॉन्सेप्ट को पूरा फील कर लेते हैं। तो ये देखिए, एक मैंने आ, आ, कुछ टू को जीरो के बराबर यहाँ पे प्रूव कर दिया। कयामत आ जाएगी अगर maths में टू जीरो के बराबर हो जाए तो। बताओ मेरे को गलती कहाँ है कमेंट करके।